हेलो दोस्तों स्वागत आफ सभीका हमारे यूट्यूब चैनल में इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिवर्सिटी एक्जाम 2021 के बारे में कुमोई यूनिवर्सिटी के एक्जाम के बारे में इनके निज निकल के सामने आ रही थी परस्व मैंने उस पर एक वीडियो बना सारे डाउट थे तो इस वीडियो में उन सारे डाउट को क्लियर करेंगे बहुत सारे लोग पूछ एथे कि कौन से सेमेस्टर के एक्जाम होंगे और किनको परमॉट किया जाएगा और मार्किंग कैसे होगी तो वन बाइवन सभीके डाउट में लूँगा तो आप इस स्टूडेंट के एक्जाम की गुमावी उनिवसेटी कराने जारी है तो यहां पर क्लियर मैंशन है आपके जो विसम सेमेस्टर के साथ लोगों पूरों अंगों के अधार परमॉट किया जाएगा और जो सिकिंड जो न्यूज इनोंने दी वासिक पद्देती वह सम अक्टूबर में होंगी तो आप यूज आप पीज के जिन्ने भी स्टूडेंट है यह दि आपका विसम सेमेस्टर आपके स्टूडेंट हो तो आपके जो एक्जाम है वह आपके नहीं कर आए जाएंगे आपको परमॉट किया जाएगा और जो फॉर्मूलार आएगा इंडियर और 3rd year वालों के जिनने भी एकजाम है वह सितमबर ऑक्टूबर में उनिवरसिती करानी जा रिया और सांत ही साथ विस्टूडेंट भी जो की सेकिंड सेमेडर 4th semester और 6th semester के जिनने भी student है चाहिए आप UG हो या PG आपका इसनातक हो या इसनातक उत्तर तो आपके जो एक्जाम होंगे यह भी इनके साथ ही करा जाएंगे और इसमें कोई भी चेंज होता है तो हमारा चैनल आप सभी को सबसे पहले बताएगा तो आप हमाएं चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए और दोस्तों आपका यह डाउट भी था कि व्यावसाइक पार्टिकरम में जिनने भी कोस आते हैं चाहिए आपका बीड हो ओनर्स हो ज समस्टर के सारे स्टूडेंटों को पर्मूट किया जाएगा उनका भी जो मार्किंग होगी वह किस बेस पर होगी मैं आगे आपको डिसक्रस करूंगा अब मैं आपको कुमार्य उनिवर्टी का और जो ऑफिसल नोटिफिकेशन है उसके मादेम साब को बताऊंगा कि आपके सालों के यूजी हो चाहे पीजी हो तो आपके एग्जाम यूणिवर्श्टी कर आएगी वह भी सित्मबर अक्टूबर में और विसम समेश्टर के स्टुडेंट को पर्मूट किया जाएगा और यदि आपका यृशरी पाटि करा में हो याव भी ऐसे ओनरस और या बीएड का आपका कोस्ते लिए अटेटी कि अंडर आता है तो उन सारे स्टूडेंट के लिए न्यूज है तो उनके जो वेज़ाई पार्टेकरम में उनके भी ऐसी यहीं लागो होगा उनके भी जो विशम सेमेश्टर के जिने भी स्टूटेंट है रहेंगे उनके एक्जाम युनिवसर्टी नहीं कराएगी उनको पर्मोड किया जाएगा और जो सम्सेमेश्टर यानि इवन सेमेश्टर के जिने भी स्टूटेंट है रहेंगे उनको एक्जाम देने होंगे वह सेप्तमर और अक्टूबर में और दोस्तों और भी कोई डाउट रहेगा आपका तो आप हमें डेक्टील नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना हम आपके कोसे नका आंसर आपको दूंगे तो आप बात कर लेते हैं विश्म समेश्टर में जिने भी स्टूडेंट है प्रतम सम बत्रों के लिखिट परेक्षाएं डी गई हैं ऐसे विसेयों प्रस्न पत्रों में विद्यार्ति द्वारा बाहय और लिखिट परेक्षा के मुलेंकन में उप्रांत अर्जित या थावत पदान के जाएंगे यानि आपके जो विसम समेश्टर के जिने भी स्टूडेंट है थार्ड सेमेश्टर या फिर्ट सेमेश्टर या आपका पीजी में आपका थार्ड सेमेश्टर उनका जो एक्जाम होगा उनके जो कोवी नाइंटीन से पहले जिनने भी एक्जाम आपके हो रखें तो उनके बेस पर आपको मार्क आपको मिलेंगे और जो विद्यार्ति हैं उनके जो इंटर्नल भी उसी बेश पर मिलेंगे जो आपको पहले ईग्जाम से पहले इंटर्नल आपके होए थे उसी पर भ molta יה जिसमें आपके परलोगातमक और मौक्रीकशाय होती है Turkey है तो वह बहुत के पहले मार्क भी आपको उसी पर मिलेंगे और अब बात कर लेते हैं जो जो पेपर छूड गिये थे जिन भी स्टुडेंट के 18 अप्रेल के बाद से जिनने भी एक्जाम थे उन सब्जेक्टों के मार्क्स आपको कैसे मिलेंगे तो जो वह होगा आपके जो 50% आपके जो इंटर्णल के आपको मिलेंगे और 50% आपको पूर सेमेश्ट माजित खुलंको के अधारपाप को मिलेंगे तो क्लियर हो गया होगा वह आपके एक्जाम अठ्राप्रेल से पहले जिनने भी होगे हैं तो आपको जो भी एक्जाम में जो भी लिखित परिक्षा आपने दी होगी उस बेस पर और आपके जो इंटर्नल पहले आपके जो हो गए हैं उसी बेस पर उस सब्जेक्ट में आपको मार्क मिलेंगे और जिन सब्जेक्टों के पेपर आपके कोविड-19 के कारण चूड़ गे थे तो उन में आपको 50% आपक दो पुष्यवेस सेमेस्टर के विशाब से इस स्भूपेसेमेस इसमेस्टर में जिन्ने भी आपके मार्क होंगी उसके अधारभ़ आपको मिलेंगे वह बत कर लेते हैं विश्यच्छ सेमेस्टर के जन्हें भी स्टुटन्ट हैं जन्होंने सीउपी का एक्जाम नें भरा था उनके जो एक्जाम för 100 प्रैल यदि अपके तो आपको जिन्हें भी ऐक्जाम हैं अपके हो गएदे उनके मास करें आप aus योगात्मा क्षै Delhi हो कि आपके पहले complete जिनने भी subject के यह complete हो गए हैं उन्हीं के बेस्प आपको मार्क मिलेंगे और जिन subject के exam आपके COVID-19 के कारण रहे गे थे तो उनमें आपको marking आपकी जो 50% आपके previous semester से मिलेंगे और 50% आपके आपके internal के बेस्प आपको marking होगी तो बात कर लेते हैं फर्स्ट समेश्टर के student के बारे में जिनने भी फर्स्ट समेश्टर के student है चाहिए आपका अंडर ग्रेजवेट हो या पोस्ट ग्रेजवेट के जिनने भी student है उनके जो फर्स्ट समेश्टर यह दिया आपका है तो आपका जो मार्क होगा किस बेस्ट पर आपका जो परिक्षा पल गोशित किया जाएगा तो यह दिया आपके जिनने भी सब्जक्ट के एक्जाम 18 अप्रेल से पहले हो गए थे तो आपको उनमें जो लिकित परिक्षा है आपकी हुए थी वह मार्क भी आपको मिलेंगे और जीन परशनु पर्चो यानि विश्यों के परिक्षा है विश्यों जाले दवरा कोई 19 से उत्पन्न विश्म परिस्टितियों के डिश्टिकट आएजी नहीं कराई जाह सकी ती यह जीन में सब्जक्ट के ए आपको मिलेंगे यानि आपका जो एक ओनलाइन बेस्ट पर आपका एक इंटर्नल एक्जाम आपका होगा उसकी 30% मार्क सापको मिलेंगे और जो 20% मार्क से आपकी रहेंगे यह आप इसनाता की स्टुडेंट हो अंडरगरेजुट के यौदे हिसटुदेंट ऑफ कॉन टोंrades टोंesti परसंट मार्क से रहेंगे सो आपके इंटरमेटे यारी तोल थी की बैस पर 20% marks आपको मिलेंगे और यह आप इसनात्र को तर यानि में MSC M.com यह आप करते हो तो आपके जो इसनातर में आपका जो भी आपका कोर्स रहेगा उस में आपके जिनने भी marks आये होंगे उसके 20% marks आपको मिलेंगे इस तरह आपका परिक्सपल गोशित किया जाएगा और विशा कि जो अधिमान अंक होंगे वह आपके अतरिक्त आंतरी मुल्यांकन ओनलाइन माजम से पूर्ण कराएंगे तो आपके जो इंटर्नल का 30% marks का आपका इंटर्नल होगा उसके बेस पर आपको मार्किंग आपकी होगी तो दोस्तों और कोई भी डावट रहेगा आपका तो में डिर्क्तिली कमेंट करना तो थैंक्स पार वाचिंग बाई बाई